जो Serengeti Migration जो हम डिस्कस कर रहे थे, which is one of the wonder of nature, और जो है वो आप तंजानिया में इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। और जो हमारी जो है वो बहुत सारी वाइल्ड लाइफ का बड़ा मेन हॉट टॉपिक है, बहुत सारी खूबसूरत जो बिहेवियर्स हैं, एनिमल्स हैं, हम वहाँ देखते हैं। और वैसे भी जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है बेसिकली वो सबसे ज़्यादा जो बड़े लार्ज मैमल्स हैं उनका होम है। इतने बड़े बड़े लार्ज मैमल हमें बाकी किसी और कॉन्टिनेंट में नज़र नहीं आते। लेकिन ये जो माइग्रेशन है ये जो है नेचर ने उनको कोई लीड करने के लिए उनकी जो जेनेटिक जो मेकअप है, जो उनके अंदर इंस्टिंक्ट है, वो उसकी वजह से स्टार्ट होती है। तो हर मंथ में वो उस जो है वो सेरेंगेटी जो नेशनल पार्क है जो कि कीनिया तक एक्सटेंड करता है और उसके जो गेम रिजर्व वाला एरिया है वहाँ तक जाता है। और ये तमाम के तमाम एनिमल्स जो हैं, जिसमें वाइल्ड बीस्ट है, जेब्राज हैं, जिसके अंदर जो है एंटीलोप्स हैं, ये तमाम के तमाम एक जो है लाखों की तादाद के अंदर मूव करते हैं। तो हर मंथ जो है किस तरह से इनकी मूवमेंट होती है जो है वो उसी सेरेंगेटी जो है वो प्लेन के अंदर, ये हम मंथ वाइज देखेंगे वो हर्ड्स जो हैं वो पूरे के पूरे जो जानवर हैं वो कैसे जा रहे हैं। तो फर्स्ट जो है उसमें हम देख सकते हैं कि जनवरी में जो है ये जो हर्ड्स हैं spread to graze across the southern Serengeti lush green short grasses. ये सदर्न पार्ट ऑफ जो है वो तंजानिया है और ये यहाँ पे इस सदर्न पार्ट के अंदर जो है वो हर्ड्स यहाँ पर जो है वो पाए जाते हैं। और इस वक्त जो है वो थोड़ी सी रेनफॉल हुई होती है, लिहाजा यहाँ शॉर्ट जो है वो ग्रासेस होते हैं उसके ऊपर अपना गुजारा करते हैं। नेक्स्ट फरवरी के अंदर a little bit further look at this, इसमें थोड़ा सारा जो है ये थोड़ा सा जैसे वेस्ट की तरफ जो है वो ईस्ट की तरफ मूव कर गए हैं और इसके साथ साथ ये थोड़े ये वाले ग्रीन एरियाज जहाँ पे कि वो ग्रीन ग्रास रह गई है वहाँ पर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है वो उनमें, और ये वाली वो पोजीशन है जिस पर बहुत ज़्यादा जो है वो कफ जिसे सिंक्रोनाइजेशन जो बर्थ हमने नाम दिया था कि तकरीबन फाइव लाख जो कफ से बेबीज जो थे वो इन वाइल्ड बीस्ट के प्रोड्यूस हुए थे, वो इस मंथ में जो है वो होंगे। और ये आपको यहाँ पे भी नज़र आ रहे हैं कि उन्होंने ज़्यादा जो है वो एरिया अब वहाँ पे जो ग्रेजिंग के लिए है वो ज़्यादा एरिया एक्सप्लोर किया है। मार्च के अंदर अगेन जो है वो इस पूरे प्लेन के अंदर वो स्प्रेड हुए हुए हैं और ये सदर्न पार्टी है इसका, लेकिन जो है इसमें जो है वो अब उनके कफ्स भी जो है वो शामिल हो गए हैं, वो जो बेबीज़ हैं उन्होंने भी जो है वो ग्रेजिंग करनी है। नेक्स्ट अप्रैल के अंदर, अब अप्रैल के अंदर ट्रेंड क्या बन रहा है कि वो जो है वो सारे के सारे इस सदर्न एरिया को छोड़ के अब वो इकट्ठे हो रहे हैं। उनकी जो इंस्टिंक्ट है वो उनको बता रही है कि अब यहाँ पर जो है वो ड्राई सीजन का आगाज़ होने वाला है, यहाँ पे रेनफॉल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगी, जो ग्रासेस हैं जिनकी अवेलेबिलिटी थी पहले वो हमने ग्रेज कर ली हैं, यहाँ पे वो हमें अवेलेबल नहीं होंगी, तो हमारा सर्वाइवल ये है कि हम यहाँ से मूव करें। Migration is always is for the safety, to be safe, क्योंकि माइग्रेट उसी वक्त किया जाता है जब अपने आप को बचाए जाने की सोच हो, जिस वक्त सर्वाइवल की सोच हो। तो वो जो है वो नेचर ने जानवरों के अंदर जो है उनकी इंस्टिंक्ट की फॉर्म में रखी है। तो यहाँ से उनकी जो है वो एक नॉर्थवर्ड माइग्रेशन पहली जो है वो हमें हर्ड्स की मूवमेंट और कलेक्शन नजर आएगी जो नॉर्थवर्ड की तरफ जो है वो स्टार्ट कर रहा है। और इसमें जो है वो थ्रू मॉडर्न कॉपेजीज जो एरिया है, ये यहाँ पे जो है वो एरिया है, यहाँ पर जो है वो मूवमेंट नॉर्थ की तरफ से स्टार्ट होगी। मई के अंदर लुक एट दिस, ये वाला एरिया जो है ये भी वो उन्होंने खाली कर दिया है और फर्दर जो है वो नॉर्थ की तरफ जो है वो हेड करे हैं। और ये जो है वो सेरेना, ये जो ये एरिया है सेरेना का, यहाँ पे इसके इक्वली जो है जो ग्रास प्लेन्स हैं वहाँ पर जो है वो जा रहे हैं। और ये वाला हिस्सा जो है ये अब ये वेस्टर्न कॉरिडोर का हिस्सा बनता जा रहा है। जून के अंदर मज़ीद जो है वो जो जगह है जहाँ पे जो है वो ग्रासेस कम हो गई हैं, लिहाजा ये पूरे का पूरा हर्ड जो है वो एक और छोटी जगह पर जो है वो चला जाएगा। लेकिन इसमें ख्याल रखने की बात यह है यहाँ पे मुस्तकिल तौर पे जो है वो हम इन तीनों पिक्चर्स के अंदर देख सकते हैं कि ये लेक्स हैं, इनकी ये स्ट्रीम्स बनी हुई हैं। इसका मतलब है कि ये जो माइग्रेशन है इसमें ज़रूरी है कि वो जहाँ ग्रासेस का जो है वो रखें कि यहाँ ग्रीन ग्रास है, साथ में जो है वो वाटर की अवेलेबिलिटी जो है वो ज़रूरी है, क्योंकि इस ड्राई मौसम में उनकी सर्वाइवल जो है वो इसी के ऊपर है कि वाटर जो है उनको मिलता रहे। जून के अंदर जो है वो जो हर्ड है, वो जो रेवड़ है बड़े बड़े सारे, वो जो है वो वेस्टर्न कॉरिडोर की तरफ जो है वो निकल गए हैं। और जो है वो ग्रुमुती रिवर, ये लुक एट दिस, ये ग्रुमुती रिवर के पास जो है वो उन्होंने हिस्सा जो है वो या जगह ऑक्यूपाई की है। ग्रुमुती एक तो रिवर हो गया, एक तो उनकी पानी की जो कमी है और जो उनको अवेलेबिलिटी है उस ड्राई सीजन में वो मिल जाएगी, प्लस जो है ये जो रिवर का इर्द गिर्द का एडजॉइनिंग एरिया है वहाँ पे जो डेल्टा सा बना होगा वहाँ ग्रास अवेलेबल होगी। ये ग्रुमुती वो जगह है, वो रिवर है दर हकीकत जो ऐसे जैसे ऊंचा सा पहाड़ और या ऊंची से टीला और जो है वो फॉरेस्ट का हिस्सा या ग्रास प्लेन का हिस्सा, और उसके बाद उन्हें छलांग लगा के इस ग्रुमुती रिवर के अंदर जो है वो आना पड़ता है। ये वही ग्रुमुती रिवर है जहाँ पे ज़ेबराज के लिए जो है वो क्रोकोडाइल वेट कर रहे होते हैं कि वो आएँ और जो है वो हम खाएं। इस तरह जो है वो एनर्जी फ्लो और इकोसिस्टम जो है वो चलता रहता है। इन स्लाइड्स के अंदर जो है वो हम देख सकते हैं, इन पिक्चर्स के अंदर देख सकते हैं। जुलाई के अंदर ये ग्रुमुती रिवर जो है उसको छोड़ के थोड़ा और नॉर्थवर्ड जो है वो चले गए हैं और ये वाला जो है वो वेस्टर्न कॉरिडोर है और ये जो है वो ग्रुमुती गेम रिजर्व है, यानी कि ये जगह ऐसी भी है जो कि यहाँ पे शिकार भी किया जा सकता है और यहाँ पर जो है वो कैंपिंग भी की जाती है। यही वो जगह है जहाँ से अगेन माइग्रेशन को जो है वो जो है वो फिल्माया जाता है, उसकी डॉक्यूमेंट्रीज जो है वो बनाई जाती हैं। तो ये ग्रुमुती जो है वो गेम रिजर्व को जो है वो छोड़कर आगे की तरफ जो है वो नॉर्थ की तरफ जो है वो जा रहे हैं। अगस्त के अंदर फर्दर जो herd passes through Chrono and into the far north west of the national park. अब ये पूरे का पूरा जो है ये सेरेंगेती नेशनल पार्क है, इसकी ये इसकी बाउंड्री है। फर्दर जो है ये इस तरफ चला गया है। अगेन यहाँ पर जो है वो मारा रिवर है। ये मारा रिवर जो है वो इस कीनिया और तंजानिया की सरहद के दरमियान जो है वो पाया जाता है। इस रिवर को भी इन्होंने क्रॉस करना है। इस जगह पर जो है वो अब ग्रासेस अवेलेबल है, तो यहाँ पर जो है वो जितने जानवर जो माइग्रेट कर रहे थे वो यहाँ तक पहुँच जाएंगे। सितंबर के अंदर जो है वो जो हर्ड है फर्दर वो बिल्कुल ऑलमोस्ट नॉर्थ ऑफ तंजानिया की तरफ पहुंच गया और सेरेंगेती जो नेशनल पार्क है उसका बिल्कुल ये नॉर्दर्न हिस्सा है और ये एक इंटरनेशनल बाउंड्री है बिटवीन तंजानिया एंड कीनिया। इस दफ़ा जानवरों को तो मालूम नहीं है कि इंटरनेशनल बाउंड्री क्या चीज़ है, हमने कोई वीज़ा लेना है या हमने जो है वो कोई एफ आई ए के जो अहकामात मानने हैं कि हमने यहाँ से उधर जाना है या नहीं जाना है। तो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके पास ये एक जो है वो बेनिफिट है कि उनको बग़ैर पासपोर्ट के, बग़ैर वीज़ा के जो है वो और बग़ैर किसी इजाज़त के वो अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए जो है वो इस सरहद को क्रॉस करते हैं और कीनिया के इस हिस्से के अंदर जहाँ पे कि उन्हें वो पानी भी मिलता है और उनको शॉर्ट ग्रासेस भी मिलती हैं, वो यहाँ पर जो है वो हर्ड जमा हो जाता है। और ये जो है वो सेरेंगेती नेशनल पार्क और कीनिया का मसाई मारा रिवर जो है वो का एरिया है। अब इसमें अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर के अगेन, अब इसमें जो है वो यहाँ पे जो अक्टूबर है उसमें यहीं पर जो है वो ये लोकेट रहेंगे, अपना टाइम जो है वो गुजारेंगे, यहाँ पे ग्रेस करते रहेंगे, जितना भी जो है वो उन्हें जो है ग्रीन एरिया मिलेगी, घास मिलेगी और ये जो है वो मारा रिवर के अक्रॉस है। नवंबर में अगेन, क्योंकि नवंबर में दोबारा जो है सेरेंगेती के इस साइड पर जो है वो बारिश, ये रेनफॉल जो है वो स्टार्ट हो जाती है थोड़ी थोड़ी सी वक्फे वक्फे के साथ। लिहाजा नेचर जो है उनको फिर दोबारा बताती है कि अब जो है वो अपने ओरिजिनल होम की तरफ वापस जो है वो चले आओ। इस तरह जो है वो इस रिवर को क्रॉस करते हुए वो अपनी जो है वो साउथवर्ड मूवमेंट जो है वो शो करेंगे। और दिसंबर के अंदर जो है वो सेरेंगेती के उसी सदर्न जो है वो प्लेन के अंदर आहिस्ता आहिस्ता वो जमा होना शुरू हो जाएंगे, जहाँ से उन्होंने अपना ट्रैवल जो था या माइग्रेशन स्टार्ट की थी। और यहाँ पर आते हुए अगेन दिसंबर के अंदर बहुत सारे ऐसे जो हैं वो वाइल्ड एनिमल्स होंगे जिनका जो है वो बर्थ है न्यू कफ्स की जो है वो बहुत करीब है और फरवरी के अंदर और फिर जो है वो सिंक्रोनाइजेशन बर्थ पैटर्न जो है वो देखने को मिलेगा और अगेन जो है वो एक दोबारा जो माइग्रेशन है उनके सर्वाइवल के लिए जो ज़रूरी है वो इन वाइल्ड एनिमल्स की वो स्टार्ट होगी। तो इसके अंदर इस तरह से बेसिकली ये वाइल्ड एनिमल्स अपनी लाइफ को बचाने के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए एक ये ना ख़त्म होने वाली जो है वो जो माइग्रेशन साल हर साल करते रहते हैं और it is one of the जो है वो वंडर्स ऑफ नेचुरल वर्ल्ड है, क्योंकि इसमें उनको कोई मैप नहीं उनको मिलता, कोई कंपस नहीं मिलता, कोई डायरेक्शन नहीं बताता, कोई उनको जगह नहीं बताता, उनको कोई लीड नहीं कर रहा होता, सिर्फ उनकी इंस्टिंक्ट जो नेचर ने उनको दी है वो उनको लीड करी होती है कि मैंने कहाँ, कब, कैसे और किस वक्त जो है वो जाना है।